नमस्कार मित्रों, एक मार्च 2022 महाशिवरात्रि का महान पर्व है। इस दिन सुबह उठें, जल्दी उठकर ही नहा लें और स्वच्छ वस्त्र धारण कर चौकी पर सफ़ेद या पिंक कलर का कपड़ा बिछाकर भगवान शिव की फोटो या मूर्ति रखकर पूजा विधि विधान से आप घर पर भी कर सकते हैं। चाहें तो आप मंदिर जाकर भी पूजा कर सकते हैं। पूजा करना, व्रत करना इस दिन बहुत ही शुभ होता है। इस दिन भगवान शिव की पूजा तो अवश्य ही करनी चाहिए, चाहे आप व्रत कर पाएँ या ना कर पाएँ, लेकिन इस दिन पूजा भी जरूर करनी चाहिए। और खाने पीने में भी कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। खाने पीने में आज हम आपको बताने वाले हैं कौन सी दो वस्तुएं इस दिन अवश्य ही खाएं जिससे कि पूरा साल जमकर धन वर्षा होगी, माँ लक्ष्मी जी की पूरी कृपा आप पर बनेगी और हर धन की कभी कमी नहीं होगी। घर पर बहुत ज़्यादा धन होगा कि आप संभाल भी नहीं पाएंगे। तो शिवरात्रि वाले दिन सबसे पहले तो नियम से पूजा पाठ अवश्य करें। इस दिन कुछ भी ऐसा भोजन ना खाएं जिससे भगवान क्रोधित हों। इस दिन ना तो प्याज लहसुन खाना चाहिए, मांस मदिरा को तो इस दिन बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। इस दिन बेलपत्र भगवान शिव को अर्पित किए जाते हैं। तो बेलपत्र में बेल का फल भी होता है जिसे बेल फल कहा जाता है। यदि आप बेल के फल के अंदर का गुद्दा निकालकर थोड़ा सा प्रसाद रूप में ग्रहण करते हैं तो इससे भगवान शिव बहुत जल्दी ही प्रसन्न हो जाते हैं। ऐसा भी कर सकते हैं आप, बेल के पत्र को भगवान शिव पर अर्पित करें, फल को भगवान शिव के ऊपर अर्पित करें और बेल पत्र के तोड़कर उसके अंदर का हिस्सा कुछ निकालकर प्रसाद रूप में ग्रहण इस दिन अवश्य ही करना चाहिए। दूसरा, इस दिन भगवान के अभिषेक में गाय के दूध का प्रयोग किया जाता है। भगवान का अभिषेक हमेशा शिवलिंग का अभिषेक गाय के कच्चे दूध से ही करना चाहिए और पंचामृत भी बनाएं तो गाय के दूध से बने हुए पंचामृत को ही भगवान शिव का अभिषेक में प्रयोग करना चाहिए। इस दिन आपको गाय का दूध ही पीने में भी प्रयोग में लाना है तो गाय का कच दूध ले लीजिए, दूध को उबाल कर उसके अंदर मखानों को भून कर मिलाकर उस खीर का भगवान शिव को भोग लगाएं और प्रसाद रूप में उस मखाने की खीर को यदि सपरिवार आप ग्रहण करते हैं तो इससे भी धन वर्षा होती है घर पर, धन की कोई कमी नहीं रहती।
आर्थिक जो भी समस्याएं हैं वह ख़त्म हो जाती हैं, धन बहुत अधिक बढ़ जाता है। तो इस प्रकार मित्रों, इस दिन आप दो चीज़ें प्रसाद रूप में अवश्य ही खाएं। एक तो बेल के फल का थोड़ा सा भाग निकाल कर आप खाएं, साथ में मखानों की खीर अवश्य ही बनाएं, भगवान को भोग लगाएं और प्रसाद रूप में खुद भी खाएं और सभी को प्रसाद रूप में उस खीर को वितरण भी करें। तो आप इस दिन दो चीज़ें खाते हैं तो आपके घर पर धन की वर्षा होगी, भगवान शिव प्रसन्न होंगे और आपको कभी भी धन की कमी नहीं होगी मित्रों। तो आज के दिन इन दो चीज़ों को आप प्रयोग में अवश्य ही लाएं। वर्जित चीज़ों को इस दिन बिल्कुल भी ना खाएं, प्याज लहसुन ना खाएं, ना ही इस दिन आपको मांस मदिरा तामसिक भोजन का प्रयोग करना है। सात्विक भोजन में आप कर सकते हैं, कुछ भी खा सकते हैं। अगर आप व्रत रख रहे हैं तो आपको शाम के समय एक समय ही फल आहार करना है। सेंधे नमक का प्रयोग करना है, सफ़ेद और काला नमक इस दिन बिल्कुल भी प्रयोग में ना लाएं। आलू खा सकते हैं आप, मखानों की खीर खा सकते हैं,
कुट्टू के आटे से बनी हुई रोटी, पूरी, पराठा खा सकते हैं। आलू की सब्जी सूखी या गीली खा सकते हैं। इस दिन आपको दूध, दही, छाछ कुछ भी पी सकते हैं। चाय, कॉफ़ी का प्रयोग इस दिन कम ही करें तो ही अच्छा है। फलों में आप कोई भी मौसमी फल, सेब, संतरा, अनार खाएं। बेर तो इस दिन अवश्य ही खाएं। भगवान भोलेनाथ को बेर बहुत पसंद है। बेर भगवान जी को भी चढ़ाएं और खुद भी प्रसाद रूप में ग्रहण करें। इस प्रकार मित्रों, इस दिन आप भगवान जी की पसंद की दो चीज़ें अवश्य ही खाएं, आपको धन लाभ होगा, घर में धन की कभी कमी नहीं रहेगी। अगर आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में ओम नमो शिवाय अवश्य लिखें। हर हर महादेव।